Hey friends, welcome again. और ये मेरा मथुरा वृंदावन ट्रिप का वीडियो नंबर 7 है। अब तक मैंने 6 वीडियो बना चुका हूँ, जिसमें हम लोगों ने रुकने से लेके कौन-कौन से मंदिर विजिट करने चाहिए और कहाँ पे खाना है, कहाँ पे रुकना है, एवरीथिंग I have covered. मैं उनका लिंक आपको आई बटन में दे रहा हूँ, जिससे आप उन वीडियो को वॉच कर सकें। आज हम जो पागल बाबा का मंदिर और श्री कृष्ण जन्मभूमि मथुरा में विजिट करने वाले हैं, ये वीडियो उसी के बारे में है। आप देख सकते हैं पागल बाबा का मंदिर वृंदावन में बहुत ही भव्य है और ये 9 मंजिल का है और इसकी खूबसूरती देखते ही बनती है। मार्बल का है और एक तरह से ये taj mahal की याद दिलाता है। जैसे जय गुरुदेव का वीडियो भी मैंने आपको बताया था, मथुरा का दूसरा taj mahal जिसको बोलते हैं। अगर आपने वो वीडियो भी नहीं देखा तो आप जय गुरुदेव का मथुरा का दूसरा taj mahal वाला वीडियो भी आई बटन में देख सकते हैं।
मंदिर और ये मंदिर दिख रहा है आपको, बहुत शानदार मार्बल का बना है, अद्भुत है एकदम। और इसकी मान्यता बहुत है, इसलिए हम यहाँ पे आए हुए हैं। और ये हमारा लास्ट रहेगा, वन ऑफ लास्ट। चलिए देखते हैं अंदर से कैसा है मंदिर।
फ्रेंड्स, पागल बाबा के मंदिर के ग्राउंड लेवल पे ये झांकियों का एक तरह से इन्होंने पूरा म्यूजियम टाइप से बनाया हुआ है, जिसका टिकट मात्र 10 रुपीज़ है, 10 रुपये। और यहाँ पे आपके बच्चे फुल एंजॉय करेंगे, क्योंकि ये जो झांकियाँ हैं ये सिंपल एक तरह से स्टैचू नहीं है, ये मूविंग स्टैचू है। और दूसरी बात, अगर अपने बच्चों को आप उनकी पुरानी कथाएं बताना चाहते हैं या समझाने चाहते हैं और पौराणिक ज्ञान देना चाहते हैं, महाभारत रामायण के बारे में बताना चाहते हैं, तो इससे अच्छा प्लेस और कोई भी नहीं है, क्योंकि आपको इसमें चलचित्र वाली झांकियां मिलेंगी जिनको आप अपने बच्चों को अच्छी तरह से उनका समझा सकते हैं, उनका इंटरेस्ट जनरेट कर सकते हैं और फिर उनको घर पे जाके रामायण या महाभारत दिखा सकते हैं और इन झांकियों को वहाँ से को रिलेटेड कर सकते हैं। तो ये सब बहुत ही अच्छा चीज़ है, धार्मिक चीज़ें हैं जिनको मैं I believe हर माँ बाप को अपने बच्चों को समझाना चाहिए, दिखाना चाहिए। और 10 रुपीज़ में है तो पूरा पैसा वसूल है। आप देख सकते हैं यहाँ की साफ़ सफाई और काफ़ी मतलब अच्छा से मेंटेन किया है। कांच लगे हुए हैं तो कोई गंदगी नहीं है और किसी तरह का कोई मतलब ऑब्स्टिकल नहीं है। आराम से आप बच्चों को दिखा सकते हैं और उनको समझा सकते हैं।
और इसको देखने में आपको 1 to 2 our लग जाएगा। उसके बाद पागल बाबा का मंदिर हम ऊपर की तरफ देखने जाएंगे। उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि वृंदावन में 6000 से ज़्यादा मंदिर हैं और आप उनको अगर 2 या 3 दिन में कवर करना चाहते हैं तो that is not possible. लेकिन क्योंकि हमेशा हम लोग टॉप 15 या टॉप 10 मंदिर कवर करते हैं, जो मैंने अपने पहले 1 वीडियो से लेके 6 वीडियो तक मैं कवर कर चुका हूँ। और वृंदावन वास्तव में एक बहुत ही खूबसूरत जगह है। दिल्ली से 1.5 आवर्स की जर्नी है और अगर आप आगरा से जाते हैं तो 1 घंटे की जर्नी है। बाकी की चीज़ें आपको मेरे जो वीडियो हैं जब आप उनको देखेंगे, आई बटन में मैंने उनका लिंक पहले ही दे चुका हूं और डिस्क्रिप्शन में भी उनका लिंक है, आप उनको डायरेक्ट जाके देख सकते हैं। कुछ समय यहाँ पे स्पेंड करने के बाद हम ऊपर की तरफ बढ़ गए और यहाँ से टॉप व्यू मैं आपको दिखा रहा हूँ। आप देख सकते हैं कितना प्यारा व्यू है, कितना बड़ा कैंपस है पागल बाबा के मंदिर का। और यहाँ से मैंने थोड़ा सा सेल्फी मोड में अपना पिक्चर लेके आपको दिखाया है। और ये यहाँ पे पागल बाबा की समाधि है जो आप देख सकते हैं, ये उनकी समाधि है जहाँ पे उन्होंने अपनी समाधि ली थी। ये उनका मेन मंदिर है जिसके लिए ये मंदिर बनाया गया है। बहुत ही प्यारा, बहुत ही भव्य और बहुत ही शांतिमय। आप ज़रूर जाएं, उनके दर्शन ज़रूर करें। बहुत मान्यता है मंदिर की, बहुत सारे लोग आते हैं।
पागल बाबा के मंदिर के दर्शन के बाद हमारा ग्रुप बढ़ गया हमारी लास्ट डेस्टिनेशन जो थी कृष्ण जन्मभूमि मथुरा। और जहाँ पर बहुत सजावट हो रही थी, आप देख सकते हैं यहाँ का हर चौराया, हर मार्केट पूरा सजा हुआ था और अलग ही दिख रहा था कि श्री कृष्ण के आने का वेट सब लोग कर रहे हैं। ये मेन गेट है जहाँ से स्टार्टिंग होती है जो मेन जन्माष्टमी का मंदिर है वहाँ के लिए। और जैसा आपको पीछे पुलिस के बैरिकेड दिखाई दे जाएंगे जहाँ पे ये जो मेन एंट्री गेट है, और वहाँ से अंदर व्हीकल अलाउ नहीं है, तो यहाँ से आपको वॉकिंग करना पड़ेगा। एक तरह से अच्छा भी है जो लोग पैदल जाना चाहते हैं, क्योंकि ट्रैफिक में आप अपने बच्चों के साथ आपको बहुत ज़्यादा सेफ्टी रखनी पड़ती है। और बीच बीच में इस रोड पे जो 1.5 किलोमीटर का रोड है, आपको इस तरह के बहुत सारे धार्मिक कार्यक्रम और आपका मन शुरू से ही मतलब इस रोड पर जाते ही एकदम धार्मिक हो जाएगा। जगह जगह पे कार्यक्रम, प्रसाद और फ्री फूड आपको मिलेगा, जो वो आपको बोलते हैं भंडारा बोलते हैं जिसको, और आप खाते जाइए बिना किसी पैसा खर्च किए और श्री कृष्ण और राधे का नाम जपते जाइए और जन्माष्टमी को पहुंचते जाइए। श्री कृष्ण जन्मभूमि बहुत ही सिक्योर प्लेस है। अंदर वहाँ पे आपका बैग, मोबाइल कुछ भी अलाउ नहीं है और अंदर कैमरा भी अलाउ नहीं है। तो हम केवल आपको बाहर से, क्योंकि अंदर कुछ अलाउ नहीं है, जो रोड है और बाहर से जिस तरह से वहाँ का जो माहौल है वही दिखा सकते हैं, बाकी और तो कुछ इतना पॉसिबल नहीं है।
यहाँ पे देखिए सेल्फी के लिए ये दिया हुआ है, आप यहाँ पे फोटो क्लिक करवा सकते हो।
तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही, और यहाँ पर मेरी जो मथुरा वृंदावन ट्रिप पूरा होता है, इसके बाद हम घर निकल लिए थे अपने लिए। तो till then bye, like share and subscribe my video.
कल कृष्ण जी का बर्थडे है, तो आज इतनी अच्छी डेकोरेशन हो रखी है पूरी रोड पर। और ये चिल्ड्रन पार्टी हमारे पीछे चल रही है।